बच्चों, हम पढ़ रहे हैं सामाजिक विज्ञान कक्षा नौवीं की लोकतांत्रिक राजनीति एक, जो कि कक्षा नौवीं के लिए राजनीति विज्ञान की पाठ्य पुस्तक है। और इसका अध्याय दो हम पढ़ रहे थे। इसका अध्याय दो है संविधान निर्माण, जिसमें हमने संविधान निर्माण का परिचय देख लिया है। दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक संविधान भी हम के बारे में भी हम पढ़ चुके हैं और वहां पर संविधान का निर्माण किस प्रकार हुआ, कैसी परिस्थितियां हुई थी, यह भी हमने देख लिया था। इसके बाद हम पढ़ चुके थे हमें संविधान की जरूरत क्यों है। यदि आपने यह सारे वीडियो नहीं देखे हो तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो बच्चों। और इसके बाद हम पढ़ चुके भारतीय संविधान का निर्माण और निर्माण का रास्ता कैसे बना था, ये सारे वीडियो हम बना चुके हैं थे और अच्छे से समझने के लिए आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो। और आज हम पढ़ेंगे संविधान सभा। ठीक है बच्चों, आज हम पढ़ेंगे संविधान सभा। फिर भारत के संविधान के निर्माता कौन थे? यहाँ आपको संविधान बनाने में प्रमुख भूमिका निभाने वाले कुछ नेताओं के बारे में बहुत संक्षेप में कुछ कुछ जानकारियां मिलेगी। तो ये जानकारी हमने पिछले वीडियो में पढ़ ली थी। चुने गए जनप्रतिनिधियों की जो सभा संविधान नामक विशाल दस्तावेज को लिखने का काम करती, उसे संविधान सभा कहते हैं। तो यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि संविधान सभा किसे कहा गया है। तो चुने हुए जनप्रतिनिधियों, चुने गए जनप्रतिनिधियों की जो सभा संविधान नामक विशाल दस्तावेज को लिखने का काम करती है, ऐसे चुने हुए प्रतिनिधियों की सभा जो कि संविधान को लिखने का काम करने वाली थी, उसका निर्माण का कार्य करने वाली थी, वह संविधान सभा कहलाती है। भारतीय संविधान सभा के लिए जुलाई 1946 में चुनाव हुए थे, है ना। तो भारतीय संविधान सभा के लिए चुनाव कब हुए थे? जुलाई 1946 में हुए थे। संविधान सभा की पहली बैठक दिसंबर 1946 को हुई। पहली बैठक हुई थी दिसंबर 1946 को। इसके तत्काल बाद देश दो हिस्सों, भारत और पाकिस्तान में बंट गया। संविधान सभा भी दो हिस्सों में बंट गई, भारत की संविधान सभा और पाकिस्तान की संविधान सभा। इस प्रकार से संविधान सभा भी दो हिस्सों में बंट गई थी। भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में दो सौ निन्यानवे सदस्य थे। भारतीय संविधान लिखने वाली सभा में दो सौ निन्यानवे सदस्य थे। इसने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपना काम पूरा कर लिया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपना काम पूरा कर लिया। संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। इसी दिन की याद में हम हर साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाते हैं। तो हम 26 जनवरी को संविधान लागू हुआ था, इसलिए 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं बच्चों। और 26 नवंबर को हम जो संविधान पूरा हुआ था, इसलिए संविधान की जो हम शपथ लेते हैं इस दिन, आपको याद होगा, कभी आपकी स्कूलों में ली होगी आपने। अब यहाँ पर कुछ ऐसे महान व्यक्तियों के नाम लिखे हैं जिन्होंने संविधान सभा में हिस्सा लिया था और संविधान बनाने का काम किया था। उनमें से है जयपाल सिंह। इनका जन्म 1903, मृत्यु उन्नीस सौ सत्तर है। जन्म झारखंड, खिलाड़ी और शिक्षाविद, भारतीय हॉकी टीम के भारतीय हॉकी टीम के पहले कप्तान, ठीक है, जयपाल सिंह। आदिवासी महासभा के संस्थापक अध्यक्ष, बाद में झारखंड पार्टी के संस्थापक। दूसरा नाम दे रखा है H C Mukherjee, H C Mukherjee, ठीक है। जन्म अठारह सौ सत्तासी, मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन, जन्म बंगाल, संविधान सभा के उपाध्यक्ष, प्रसिद्ध लेखक और शिक्षाविद, कांग्रेसी नेता, ऑल इंडिया क्रिश्चियन काउंसिल और बंगाल विधानसभा के सदस्य, बाद में बंगाल के राज्यपाल। अगला नाम दे रखा है जी दुर्गाबाई देशमुख, जन्म 1909, मृत्यु उन्नीस सौ इक्यासी, जन्म आंध्र प्रदेश, वकील और महिला मुक्ति कार्यकर्ता, आंध्र महिला सभा की संस्थापक, कांग्रेस की सक्रिय नेता, बाद में केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड की संस्थापक अध्यक्ष। तो इस प्रकार यहाँ पर कुछ लोगों के नाम थे जिन्होंने संविधान निर्माण में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। आगे हम पढ़ते हैं, इस सभा द्वारा 50 साल से भी पहले बनाए संविधान को हम क्यों मानते हैं। तो ये संविधान तो बहुत पहले बन, बन चुका है, जब हमारा देश आजाद हुआ था उस समय की बात है। तो हम इस संविधान को क्यों मानते हैं? हमने पहले ही एक कारण का जिक्र किया है। संविधान सिर्फ संविधान सभा के सदस्यों के विचारों को ही व्यक्त नहीं करता, यह अपने समय की व्यापक सहमतियों को व्यक्त करता है। दुनिया के कई देशों में संविधान को फिर से लिखना पड़ा क्योंकि संविधान में दर्ज बुनियादी बातों पर ही वहां के सभी सामाजिक समूहों या राजनीतिक दलों की सहमति नहीं थी। कई देशों में संविधान है पर वह कागज का टुकड़ा या किसी अन्य किताब की तरह का दस्तावेज भरे, कोई भी उस पर आचरण नहीं करता। पर हमारे संविधान का अनुभव एकदम अलग है। पिछली आधी सदी से ज्यादा की अवधि में अनेक सामाजिक समूहों ने संविधान के कुछ प्रावधानों पर सवाल उठाए, पर किसी भी बड़े सामाजिक समूह या राजनीतिक दल ने खुद संविधान की वैधता पर सवाल नहीं उठाया। यह हमारे संविधान की एक असाधारण उपलब्धि है कि संविधान में जो विचार है, जो प्रारूप है, उस पर किसी ने कभी कोई उंगली नहीं उठाई है या उसकी वैधता पर सवाल नहीं उठाया, क्योंकि हमारा संविधान एक असाधारण संविधान है। संविधान को मानने का दूसरा कारण यह है कि संविधान सभा भी भारत के लोगों का ही प्रतिनिधित्व कर रही थी। उस समय सार्वभौम वयस्क मताधिकार नहीं था, इसलिए इसलिए संविधान सभा का चुनाव देश के लोग प्रत्यक्ष ढंग से नहीं कर सकते थे। इसका चुनाव मुख्य रूप से उन प्रांतीय असेंबलियों के सदस्यों ने ही किया था, जिनका ज़िक्र हम पहले कर चुके हैं। इसके कारण देश के सभी भौगोलिक क्षेत्रों का इसमें उचित प्रतिनिधित्व हो गया था, क्योंकि इसके जो सदस्य थे, वह प्रांतीय असेंबलियों के सदस्यों से ही चुने गए थे, उनमें से ही चुने गए थे, उनमें से इनका चुनाव हुआ था। इस सभा में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्यों का प्रभुत्व था, जिसने राष्ट्रीय आंदोलन की अगुवाई की थी। पर स्वयं कांग्रेस के अंदर कई राजनीतिक समूह और विचारों के लोग थे। सभा में कई सदस्य ऐसे थे जो कांग्रेस के विचारों से सहमत नहीं थे। सामाजिक रूप से इस सभा में सभी समूह, जाति, वर्ग, धर्म और पेशों के लोग थे। तो हमारी जो संविधान सभा थी बच्चों, उस समय जब देश आज़ाद नहीं हुआ था, उसी समय उसका गठन हो चुका था और संविधान बनते बनते हमारा देश आज़ाद भी हो गया था। तो हमारी जो संविधान सभा थी उसमें सभी वर्ग, जाति, धर्म और पेशे के लोग थे, इसलिए ही आज भी हमारा संविधान प्रासंगिक है। तब भी इसका स्वरूप काफी कुछ इसी तरह होता। अगर संविधान सभा का गठन सार्वभौम वयस्क मताधिकार के ज़रिए होता, तब भी इसका स्वरूप काफी कुछ इसी तरह का होता। और अंततः जिस तरह संविधान सभा ने काम किया, वह संविधान को एक तरह की पवित्रता और वैधता देता है। संविधान सभा का काम काफी व्यवस्थित, खुला और सर्वसम्मति बनाने के प्रयास पर आधारित था। सबसे पहले कुछ बुनियादी सिद्धांत तय किए गए और उन पर सबकी सहमति बनाई गई। फिर प्रारूप कमेटी के प्रमुख डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने चर्चा के लिए एक प्रारूप संविधान बनाया। संविधान के प्रारूप की प्रत्येक धारा पर कई कई दौर में चर्चा हुई। 2000 से ज़्यादा संशोधनों पर विचार हुआ। तीन वर्षों में कुल 114 दिनों की गंभीर चर्चा हुई। सभा में पेश हर प्रस्ताव, हर शब्द और वहाँ कही गई हर बात को रिकॉर्ड किया गया और संभाला गया। इन्हें कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स नाम से बारह मोटे मोटे खंडों में प्रकाशित किया गया। इन्हीं बहसों से हर प्रावधान के पीछे की सोच और तर्कों को समझा जा सकता है। संविधान की व्याख्या के लिए भी इस तरह के दस्तावेजों का उपयोग होता है। तो इस प्रकार हमारे संविधान के निर्माण में जो जितनी भी बहस हुई थी वहाँ पर संविधान सभा में वह पुस्तक रूप में प्रकाशित हो चुकी है और यह तीन वर्षों की अथक मेहनत से बना था हमारा संविधान।